हेलो दोस्तों, मैं Rohit Kumar, Rohit Arts Classes में आपका स्वागत है। हम लोग बचपन से पढ़ते आए हैं कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B होता है, लेकिन ये हम, हम लोग कभी समझने का प्रयास नहीं किया कि आखिर क्यों होता है। तो चलिए आज समझते हैं कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर बराबर A square plus B square plus two A B ही क्यों होता है। ठीक है, तो एक देखिए इसके लिए समझते हैं कि इसके लिए एक हम क्या करते हैं, एक लाइन ड्रॉ करते हैं। ये मान लीजिए क्या है, ये एक लाइन है, यहाँ से इतना दूरी जो है ए है, यहाँ से इतना दूरी जो है ए है, और यहाँ से इतना दूरी जो है बी है। और कह रहा है अगर इस रेखा को लिखना होगा तो हमको क्या लिखना होगा, तो अगर ये रेखा लिखना है हमको तो यानी कि ए प्लस बी, इसका दूरी क्या है ए प्लस बी। तो अब कह रहा है ए प्लस बी का स्क्वायर करना है, यानी स्क्वायर का मतलब क्या होता है वर्ग। तो इसको हम क्या करेंगे, वर्ग बना देंगे। तो वर्ग देखिए इस, इस प्रकार से समान लंबाई की रेखा क्या करेंगे, इससे हम खींच लेंगे। देख लीजिए ऐसे खींच लेंगे। ठीक है, उसके बाद हम लोग, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इससे क्या करेंगे, एक लाइन नीचे ड्रॉ करेंगे, इसे खींचेंगे। ठीक है, जितना लंबाई ये है उतना ही लंबाई का इधर हम लोग क्या लेंगे, एक रेखा और खींचेंगे। तो देखिए इस प्रकार से ऐसे हो गया, ये हो गया। अब देखिए जब ए ए है तो ये भी क्या होगा, ए होगा समानांतर के कारण। और देखिए जब ई ए है और उसके बाद सॉरी यहाँ से समझिएगा कि ए, अब देखिए ई बी है तो ये भी क्या होगा, बी होगा, और ये बी है तो ई भी बी होगा, ई ए होगा, ई क्या होगा, ए होगा। इधर से देखिएगा ई ए होगा, ई भी ए होगा, ई बी होगा, ई भी बी होगा, ई भी बी होगा, और ई भी क्या होगा, बी होगा। अब देखिए इसमें चार आकृति बना है, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो इसमें देखिए दो वर्ग बना है, ये जो है वर्ग बना है, ये भी क्या बन, वर्ग बना। तो हम लोग जानते हैं कि वर्ग का क्या होता है, क्षेत्रफल बराबर, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का स्क्वायर। क्या होता है, भुजा का स्क्वायर। और आयत का क्षेत्रफल बराबर, आयत का क्षेत्रफल बराबर होता है क्या चीज़ का, तो लंबाई गुने चौड़ाई, लंबाई गुने चौड़ाई। अब देखिए समझते हैं, ये जो है ए प्लस बी, ई वर्ग बन गया, ए प्लस बी का ये होल स्क्वायर कहने का मतलब वर्ग, तो ए प्लस बी का ये क्या हो गया, वर्ग बन गया। तो इसको लिखेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी वर्ग लिखे। ठीक है, अब जो समझते हैं, अब इसकी जो, इसका जो पूरा क्षेत्रफल होगा इसके बराबर होगा। तो सभी आकृति का अगर क्षेत्रफल निकाल कर अगर जोड़ दें तो इसका क्या हो जाएगा, फार्मूला निकल जाएगा, ए प्लस बी का स्क्वायर निकल जाएगा। तो अब देखिए यहाँ से ए है, इसकी भुजा क्या है, इस आकृति में इसकी भुजा ए है, ए है, यानी कि वर्ग की सभी भुजा क्या होती है, समान होती है, तो ए है। तो इसका क्षेत्र, क्षेत्रफल अगर निकाले इस छोटी आकृति का, तो वर्ग का क्षेत्रफल बराबर होता है भुजा का स्क्वायर, और भुजा क्या है, ए है, तो ए का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा प्लस में।
अब देखिए इसमें ये भी क्या है, एक वर्ग है, तो इसकी जो भुजा है क्या है, बी है, इसकी भुजा क्या है, बी है। अगर इसका क्षेत्रफल निकालेंगे तो भुजा का स्क्वायर तो बी का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा, प्लस में। अब देखिए इसकी अगर निकालते हैं तो ये जो है एक आयत है, क्या है, आयत है। तो आयत का क्षेत्रफल हम लोग जानते हैं कि लंबाई गुणे चौड़ाई होता है, तो लंबाई इसका बी है और चौड़ाई ए है, तो इसका क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, A into B, A into B plus में। अब देखिए ये आकृति बचा, तो इसका अगर क्षेत्रफल निकालें तो ये भी क्या है, आयत है, इसकी लंबाई क्या है, बी है, चौड़ाई ए है, तो इसका लंबाई गुणे चौड़ाई, तो लंबाई गुणे चौड़ाई क्या हो जाएगा, ए प्लस बी। अब इसको देखिए सही से कर जोड़ देते हैं तो A square plus B square plus two A B हो जाता है। अगर कोई पूछता है तो इस प्रकार से आप क्या करिए उसको बताइए, ठीक है।